हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Polytechnic 1st semester के स्टूडेंट्स के लिए कम्युनिकेशन स्किल के पूरे सिलेबस के बारे में। पूरे डिटेल सिलेबस में हम जाएंगे कि कितनी चीज़ें आपको पढ़नी हैं, क्या-क्या पढ़नी है, इसकी कंप्लीट डिटेल्स आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। इससे पहले दोस्त, अगर आप हमारे चैनल पे नए यूज़र हैं तो फर्स्ट सेमेस्टर की तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको रेगुलर वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए दोस्त, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्त जैसे ही आप आएंगे डिटेल कंटेंट्स में, उसमें आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी कि क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी हैं। Number one, basic of communication. अब बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहती हैं, जो मैं स्टेप बाय स्टेप करके आपको बताता जाता हूँ। पहले स्टेप में आपको पढ़ना है कि definition and process of communication. दूसरा टॉपिक आपका रहेगा कि टाइप ऑफ कम्युनिकेशन। इसके अंतर्गत आप formal and informal, oral and written, verbal and non verbal communication के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद से नेक्स्ट टॉपिक आपका रहेगा कि communication barriers and how to overcome them. उसके बाद से आप पढ़ेंगे barrier to communication, tools of communication. तो ये आप बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन के अंतर्गत ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है एप्लीकेशन ऑफ ग्रामर। दूसरा जो है वो आपका पार्ट ग्रामर का पार्ट है। इसमें एप्लीकेशन ऑफ ग्रामर यानी कि ग्रामर का क्या-क्या अनुप्रयोग है। तो इसके अंतर्गत पहला आपका टॉपिक आता है पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसमें आपको noun, verb, adjective and adverb, बस इतना ही पढ़ना है, एंड मॉडल्स पढ़ना है आपको। दूसरा टॉपिक आपका रहेगा इसमें सेंटेंस एंड इट्स टाइप, यानी कि सेंटेंस क्या है और उसके कितने प्रकार होते हैं। उसके बाद टेंसेस के बारे में आपको पढ़ना है, काल के बारे में पढ़ना है। उसके बाद से एक्टिव एंड पैसिव वॉइस के बारे में पढ़ना है। उसके बाद से आपको पंक्चुएशंस के बारे में पढ़ना है। उसके बाद डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच के बारे में पढ़ना है। तो ये आपको एप्लीकेशन ऑफ ग्रामर में पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद से आपका दो और जो है वो पॉइंट आता है, रीडिंग स्किल और राइटिंग स्किल। तो रीडिंग स्किल में आपको क्या करना है कि unseen passage for comprehension, one word substitution, prefix, suffix, antonym, synonyms, etc based upon the passage to be covered under the topic. यानी कि एक अनसीन पैसेज की तरफ दे देगा आपको पैसेज, उसे पैसेज को पढ़ के और उसका सफिक्स, अ, सब्स्टिट्यूट करना है उसको वन वर्ड में। उसके बाद से उसका प्रीफिक्स सफिक्स ढूंढना है उसी पैसेज में से, एंटोनम साइनोनम्स भी ढूंढना है जो पैसेज दिया गया है उसी में से। तो ये आपका रीडिंग स्किल के अंतर्गत आएगा। राइटिंग स्किल के अंतर्गत क्या आएगा, तो राइटिंग, राइटिंग स्किल के अंतर्गत आपका आएगा पिक्चर कंपोजिशन, जिसमें आपको एक पिक्चर दे देगा जिसको देख के आपको उस पिक्चर में क्या भावनाएं स्पष्ट की गई हैं उसको अपने शब्दों में लिखना है। ध्यान ये बात का रखना है कि जो आप लिख रहे हैं वास्तव में वो पिक्चर वही बयां करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद से राइटिंग पैराग्राफ, पैराग्राफ को लिखना है। नोटिस राइटिंग, एक नोटिस राइटिंग लिखने को आता है। सारी चीज़ें हम आपको चैनल पे प्रोवाइड कराएंगे, इसलिए हम आपसे कह रहे हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिल पाए। तो यही कंप्लीट सिलेबस है आपका फर्स्ट सेमेस्टर communication skill का। तो यहाँ पे देखिए, शुरू से मैं बता दे रहा हूँ, नंबर वन पे है बेसिक ऑफ कम्युनिकेशन, जिसके अंतर्गत मैंने बताया है सारी चीज़ें पढ़नी है आपको। फिर दूसरा है आपका एप्लीकेशन ऑफ ग्रामर, जिसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें पढ़नी है जो आप अपने, अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तीसरा है आपका रीडिंग स्किल, जिसके अंतर्गत आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी है। और चौथा है राइटिंग स्किल, जिसके अंतर्गत आपको ये सारी चीज़ें पढ़नी है। तो आज हमने आपको बताया आपका कंप्लीट सिलेबस communication skill का। I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छी लगी होंगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके हमें बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट हमारे चैनल पे प्रेजेंट हो पाएँ, ताकि हम जल्द से जल्द आपकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर पाएँ। इस वीडियो को देखने के लिए प्रेम पूर्वक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।